मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स बच्चों, आज हम क्लास 4th सब्जेक्ट Evs और चैप्टर नंबर 10 पढ़ रहे हैं हम, Abdul इन द गार्डन। जैसे कि बच्चों हमने यहाँ से हमने ये वाला पैरा पढ़ा था, पेज नंबर 82 है, तो आप भी अपनी बुक ओपन कीजिए। तो हमने क्या पढ़ा था इसमें कि छुट्टियों के दिन थे, जो Abdul था वो अपने फादर के साथ, अपने अबू के साथ गार्डन में उनकी हेल्प कर रहा था। सूखे पत्ते वहाँ से निकाल रहे थे वो, और क्या कर रहे थे वो, और वहाँ से वो ग्रास भी निकाल रहे थे। अब जो Abdul था उन्होंने क्या किया, Abdul ने जब अब्बू को देखा कि वो ग्रास निकाल रहे हैं तो Abdul ने भी स्टार्ट कर दिया ग्रास निकालना। लेकिन जो ही वो ग्रास ऐसे खींच रहा था तो उसके हाथ रेड हो जाते थे। तो Abdul, अ, उनके पा-, उनके जो फादर थे, अब्बू जो थे, उन्होंने कहा कि ये आप ऐसे नहीं निकाल सकते, आपको इनको खोद के निकालना पड़ेगा, क्योंकि इनकी जो रूट्स होती हैं वो नीचे ज़मीन के नीचे तक फैली होती हैं, तो ये ऐसे नहीं निकलेंगी, तो इनको आप खोद के आसानी से निकाल सकते हो। तो अचानक ही जब उब-, अ, ये जो Abdul था, ये जब ऐसे निकाल रहा था, अचानक ही पी प्लांट जो था एक, वो उनसे, अ, इनसे टूट गया। तो क्या हुआ, जो पी प्लांट था उसके बाद, अ, जो पी प्लांट था उसको क्या हुआ, आफ्टर द 3 डेज, अब हमें यहाँ से पढ़ना है आफ्टर द 3 डेज से, page number 83। After 3 days Abdul saw that one broken part of the pea plant had dried. अब, अ, कुछ ही 3 दिनों के बाद उ-, उसने क्या देखा, Abdul ने क्या देखा, जो पी प्लांट था जो उससे टूट गया था वो सूखने लगा। Guess which part would have dried up, why. अब गेस करो कि जो वो पी प्लांट था वो कौन सा पी, कौन सा पी प्लांट था जो वो सूखने लगा था, वो वो था जो, जिसकी रूट्स कट गई थी। Abu remembered that he had to send some radish mooli home. अब जो अबू थे, जो उनके अबू थे, Abdul के जो अबू थे, उनको याद आया कि हमने घर में कुछ रेडिश ले जानी है। He started to pull the radish out of the soil. अब जो Abdul, जो उनके फादर थे उन्होंने स्टार्ट कर दिया रेडिश को, मूली, रेडिश मूली को कहते हैं, वो मिट्टी में से निकालने लगे, खींचने लगे। Abdul wondered whether these were also roots. अब जो Abdul थे वो अपने फादर को देख रहे थे, उन्होंने सोचा ये भी रूट्स हैं, लेकिन देखो ये आसानी से कैसे निकल रही हैं। Only a few radish were pulled when there was suddenly a strong wind and rain. अब उन्होंने कुछ ही रेडिश निकाली थी, कुछ ही थोड़ी सी मूली निकाली थी कि अचानक क्या हुआ, अचानक स्ट्रॉन्ग विंड स्टार्ट हो गई और ब-, बारिश शुरू हो गई। Both of them picked up the radish and ran. दोनों ने क्या किया, दोनों ने वो जो रेडिश निकाली थी वो उन्होंने वो उठाई और वो घर की तरफ दौड़ने लगे। They had just reached home when a branch of the neem tree in the courtyard was broken and fell and fell. अब अचानक, अब जो ही वो घर पहुँचे, अचानक क्या हुआ, उनके घर के पास ही एक नीम ट्री था जिसकी वो ब्रांच थी वो उनके आँगन में गिर गई।
In fact Abu was lucky to have missed by only a few inch अब जो उनके अबू थे वो बहुत ही किस्मत वाले थे कि वो कुछ ही इंच उस जो ब्रांच ऑफ़ ट्री गिरी थी उससे बच गए। Despite the strong wind the tree the tree remained firm on the ground अब इस इसकी तूफ़ान की वजह से जो भी जो ट्रीज थे, जो ग्राउंड पे गिर गए थे, उनको हटाना अभी मुश्किल ही था। The both sat down to have tea with Ammu with Ammi. अब दोनों ने क्या किया? दोनों ही अपने घर में बैठ गए और अम्मी के साथ चाय पीने लगे। अबू सेड टू Abdul अब जो अबू थे उन्होंने Abdul से कहा, अपने बेटे से कहा the plants were getting dry जो प्लांट्स हैं वो सूख रहे हैं। Now that now that it has rained अब मुझे लगता है कि बारिश हो now that it has rained अब बारिश शुरू हो गई है। We will not have to water the plants अब हमें प्लांट्स को पानी देने की ज़रूरत नहीं है। जो पौधे हैं उनको हमें पानी देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अब बारिश शुरू हो गई तो पानी उनको खुद लग जाएगा। We can now sit and play ludo अब हम क्या करते हैं? अब हम बैठेंगे आराम से और लूडो खेलेंगे। ठीक है? तो ये था आज का आपका ये लेसन। आई होप ये आपको यहाँ तक अंडरस्टूड हुआ होगा। क्या, कौन सा लेसन था हमारा आज का? Abdul in the garden. तो कल हम इसके क्वेश्चंस करेंगे। ओके, टेक केयर। ये आप अच्छे से घर में इसकी रीडिंग भी करना और बाकी के जो लेसन्स आपने किए हैं उनको लर्न भी करना आप। ओके।